नमस्कार दोस्तों, ssc adda247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के जीडी के इस इंट्रोडक्शन क्लास की। अब जब आज 23 तारीख हो चुका है तो इंट्रोडक्शन हो जाना चाहिए जीडी का, क्योंकि कल देर शाम तक आपके जीडी की जैसा एक हम सभी उम्मीद लगा करके बैठे हैं चौरासी हजार प्लस वैकेंसी आ सकती है। और ये जो चौरासी हजार प्लस वैकेंसी आने वाली है, इनमें मैं आपको बताऊं कि यदि आप गौर फरमाएंगे तो सिलेक्शन आपका इसी बार होने वाला है। चूंकि आज जीडी का इंट्रोडक्शन क्लास है तो मैं आपको थोड़ा इसमें यह भी बताना चाहूंगा कि देखो जीडी के एग्जाम में, अब तिरंगा दिख गया है तो पहले सैल्यूट किया जाएगा। जीडी के एग्जाम में क्या-क्या आपके लिए जरूरी बनेगा, जो कल, अ, नया आपके लिए 24 तारीख को, अ, जीडी के चौरासी हजार लगभग वैकेंसी की उम्मीद की जा रही है, उसमें SSC gd 2023-24 syllabus and पिछले साल के आधार पे प्रैक्टिस डिस्कशन, ये है आज हम लोग का मुद्दा। आज हम लोग इस पे बात करेंगे। अगर पिछले, मतलब एक बार देख लो, अगर पिछले कई साल का आप ओवरऑल एनालिसिस उठा करके देखें, मैं अभी क्वेश्चंस पे आऊंगा, अगर आप पिछले कई साल के ओवरऑल एनालिसिस उठा करके देखें तो ये वो सब्जेक्ट हैं जो आपसे जीडी में महत्वपूर्ण तरीके से हर बार पूछ रहा है। ये वो सब्जेक्ट है कि सर इनका अपना सबका एक अपना अपना वेटेज है, ठीक है ना, एक अपना वेटेज है। मैं साइंस को एकदम अलग कर दे रहा हूं, ठीक है, साइंस को अलग कर दे रहा हूं। हालांकि आप हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी सबसे बड़ा वेटेज इन दोनों का मिलेगा आपको, सबसे बड़ा वेटेज। मैंने लास्ट 8 मंथ इसलिए लिखा है क्योंकि एक आख ही क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो 2022 के करंट के आ जाएं, नहीं तो लगभग पिछले 8 महीनों का ये कवर रहता है। इतने सब्जेक्ट आपके इसमें देखने को मिलते हैं। एक सब्जेक्ट आप और जोड़ सकते हैं इकोनॉमिक्स, लेकिन इकोनॉमिक्स का कम ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। अगर हम इसी में सब्जेक्ट वाइज एंट्री कर जाएं, मेरी बात ध्यान से सुनना क्योंकि कल से ये बातें नहीं होंगी और अभी थोड़ी देर बाद से भी ये बात बंद हो जाएगी, हम लोग अपने क्वेश्चंस पे आ जाएंगे। ये वो टॉपिक हैं जो जीडी के पेपर में सर्वाधिक पूछे जाते हैं। इनको मैंने आ, मतलब ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस में जिस टॉपिक से जितना पूछता है उतना मैंने रखने की कोशिश की है। ये आर्ट एंड कल्चर के ये वो 14 टॉपिक है। ऐसे स्टैटिक जीके का देखो तो बहुत लंबा चौड़ा शेड्यूल है। ये वो 14 टॉपिक है जिनसे क्वेश्चन आता है। साथ ही साथ 17 करीब जियोग्राफी के मैंने आपको वो वो टॉपिक लिख दिए हैं जिनसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं। आज की पीडीएफ बहुत मायने रखेगी क्योंकि ये टॉपिक का एनालिसिस है, ये टॉपिक का एनालिसिस है। और इसके बाद आपको बताएं पॉलिटी का ये, साथ ही साथ साइंस के ये टॉपिक और हाँ हिस्ट्री के ये topic, Mughal part one part two में करके इस तरीके से अगर आप पढ़ेंगे तो काम हो जाएगा। अब हम लोग आज क्या करने वाले हैं, ठीक है ना, ठीक है, आज हम लोग क्या करने वाले हैं, पिछले साल के आधार पे प्रैक्टिस करने वाले हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन, भारत में कितने बाघ अभयारण्यों को global global conservation assured tiger standard की मान्यता मिली है, बताइएगा। अब तो आप भाई करंट भी खूब पढ़ते हैं, बहुत जगह से, वेरियस जगह से, तो ये आपको मैं बता दूं कि ये ए ऑप्शन चौदह ऐसे टाइगर रिजर्व हैं, बाघ अभयारण्य है, global conservation assured tiger standard की मान्यता मिली है। एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड कहां भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूलिंग स्टेशन स्थापित करेगा? अब देखो भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूलिंग स्टेशन पूछ रहा है, तो भारत का पहला green hydrogen fuelling station Leh Ladakh में। अंतरराष्ट्रीय स्वच्छ वायु उत्प्रेरक कार्यक्रम के लिए चयनित होने वाला देश का एकमात्र शहर कौन सा है? बहुत आराम आराम से आंसर करो, डे फर्स्ट है, इंट्रोडक्शन है, आराम से किया जाएगा। सर इसका राइट आंसर है इंदौर। भाई स्वच्छ वायु के केस में इंदौर ही है। तमिलनाडु सरकार द्वारा थगैसल थमिझार पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? थगैसल थमिझार पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए थगैसल थमिझार पुरस्कार से एन शंकरैया को। ओलंपिक, मैं ये क्वेश्चन के टाइप दिखा रहा हूं कि किस तरीके के क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड हैं। ओलंपिक में सर्फिंग में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला, पहली बार सर्फिंग को इंट्रोड्यूस किया गया और पहली बार किसी महिला ने स्वर्ण पदक जीता, तो ये क्वेश्चन फिर पेपर के लिए आपके जीडी के, एमटीएस के किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। तो ओलंपिक में सर्फिंग में स्वर्ण पदक जीतने वाली हैं कैरिशा मूरे जी। अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? पांच क्वेश्चन करंट के, आप बताइए। देखो अशोक के शिलालेख को खोजने में अलग व्यक्ति सफल हुआ, पढ़ने में अलग। टी पाथेंद्रलर नाम का जो व्यक्ति था वो खोजने में सफल था और जेम्स प्रिंसेप पढ़ने में सफल था। अगर यही कुछ पूछ देता कि खोजने में तो टी पाथेंद्रलर, ठीक है ना, पाथेंद्रलर, टी पाथेंद्रलर, ये ये खोजने में सफल था, ये पढ़ने में सफल थे। अगला, कौन सा राजवंश हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ? अब ये वो लोग क्वेश्चन कर पाएंगे जो थोड़ा डेप्थ में अंदर की तरफ जाएंगे। हूणों का आक्रमण शुरू हो गया था गुप्त के साम्राज्य, और ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है कि वह गुप्त साम्राज्य, गुप्त साम्राज्य का वह राजा जिसके समय हूणों का आक्रमण शुरू हुआ, तो that was Skandagupta. कई बार ये पेपर में डायरेक्ट आपसे क्या पूछ देता है, क्वेश्चन पूछ देता है, that was Skandagupta, कि सर स्कंदगुप्त के समय हूणों का आक्रमण शुरू हो गया था। नेक्स्ट, आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान किस वेद में किस जगह मिलता है? देखो, हर वेद में अलग अलग चीजें दी हुई हैं। अरण्यक वो किताब है जो जंगलों में लिखी गई, सामवेद में संगीत का वर्णन है, यजुर्वेद में बलिदान युक्त मंत्र का वर्णन है, अथर्ववेद में आयुर्वेद का वर्णन है। अथर्ववेद को गाने वाले ब्राह्मण का नाम है गोपथ। कई बार आपसे पूछता है गोपथ ब्राह्मण का जिक्र हमें किस वेद में मिलता है, तो अथर्ववेद में। एक बात और याद रखना, इस अथर्ववेद को हम लोग ब्रह्मवेद भी कहते हैं। अगर कभी पेपर में पूछ दे आपसे कि ब्रह्मवेद किसे कहते हैं, या इसे हम लोग श्रेष्ठ वेद भी कहते हैं। काले जादू टोना का वेद आपको निश्चित तौर पे याद होगा, जो मुझे एक उम्मीद है कि काले जादू टोना का वेद कहते हैं, ब्लैक वेद कहते हैं, और इसी अथर्ववेद में आयुर्वेद का हमें जिक्र मिलता है। ठीक है मेरे भाई, अगला, किस पहले अध्यक्ष ने औपचारिक विग त्याग कर गांधी टोपी पहनकर सदन में अध्यक्षता की थी? जब इंडियन नेशनल कांग्रेस आजादी से पहले की बात पूछ रहा है, जो अंग्रेजों के द्वारा दी गई विग हुआ करती थी, नहीं ऐसे बाल वाल उसमें लगे रहते, उसको छोड़ करके जो गांधी टोपी हुआ करती थी उसको पहन करके सदन की अध्यक्षता की थी, वो थे जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर। अब यहां पे अकबर के साथ युद्ध करने वाली दुर्गावती कहां की रानी थी? मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, ठीक है ना, मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि इस बार की जो जीडी की वैकेंसी है वो इतिहास पलट के रख देगी। अगर आप ठीक से तैयारी किए तो इस बार आपका सिलेक्शन तय है, ये मान लेना। आज तो हम लोग क्वेश्चन पे डिस्कस कर रहे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि ये जो जीडी की चौरासी हजार वैकेंसीज का सुगबुगाहट और चर्चा है, मैं लिख के दे रहा हूं, इस बार अगर सिलेक्शन जी जान लगा के नहीं ले पाए तो समस्या होगी लल्ला। अब क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। स्वयं को गर्म रखने के लिए जो पोलर बियर होते हैं, ध्रुवी भालू की त्वचा के नीचे किसकी? सर ये तो आम बोलचाल की भाषा में भी हम लोग रहते हैं, फैट की, एक मोटे फैट की क्या होती है, आ, लेयर होती है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आप मेरे 25 क्वेश्चन का फॉर्मेट देखना, ठीक वही फॉर्मेट जो Delhi police, GD, MTS, CRPF, ITBP, Assam rifles इनमें पूछा जाता है। अब दिल्ली पुलिस के जो स्टूडेंट हैं, कह दो कंप्यूटर का तो 10 नंबर का एक अलग सेक्शन है और जीडी में भी तो एक दो नंबर पूछ ही देता है, तो कवर तो सब कुछ करना होगा। इसका राइट आंसर है कैरेक्टर फॉर्मिंग, ठीक है ना, कैरेक्टर फॉर्मिंग। किशन गंगा परियोजना और भारत और किसके बीच विवाद का एक प्रमुख कारण है? आप आईबी का एग्जाम दीजिए, योजनाओं से परियोजनाओं से क्वेश्चन कंफर्म है, जीडी का दीजिए कंफर्म है, ठीक है ना। तो किशन गंगा परियोजना भारत और किसके बीच? पाकिस्तान के बीच एक विवादित परियोजना है। भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसके दौरान की गई थी? हम लोग करीब आज चार पेपर किया जाएगा, ठीक है ना। किसके दौरान की गई थी? B option Lord William Bentinck के द्वारा की गई थी भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत। और आज कहीं मत जाना, आज 25-25 क्वेश्चन के 4-5 प्रैक्टिस सेट हम लोग देखेंगे, जिनका मॉड्यूल वही होगा जो आपके एग्जाम पेपर का है। धाराओं, तालाबों आदि में पाए जाने वाली जली हरे पौधे को क्या कहा जाता है? सर उसको तो हम लोग शैवाल कहते हैं।
सवाल ही कहते हैं ना। अगला क्वेश्चन, वोट डालना कास्टिंग वोट है क्या? कास्टिंग वोट क्या होता है? कास्टिंग वोट आपको पता है, जब संयुक्त बैठक हो लोकसभा राज्यसभा की, वोटिंग की स्थिति बराबर हो जाए तो जो लोकसभा अध्यक्ष वोट डालते हैं उसे कास्टिंग वोट या निर्णायक मत कहा जाता है। ये एक निर्णायक वोट होता है जब दोनों पक्ष बराबरी पे होते हैं। इस कास्टिंग वोट का अगर पार्ट पॉलिटी में जिक्र करोगे तो अनुच्छेद 100 में इसका हमें आपका जिक्र मिलता है, ठीक है ना। अनुच्छेद 100, आर्टिकल 100 में इसका हमें जिक्र मिलता है, अनुच्छेद 100 में। नेक्स्ट, आगा खान कप किसके साथ जुड़ा हुआ है? आगा खान कप किसके साथ जुड़ा है? Sir Aga Khan cup D option hockey के साथ जुड़ा हुआ है। पिछले साल का याद करिए आप आ, आ, क्या कहते हैं जीडी का कट ऑफ और रिजल्ट। पेपर इतना इजी है, इसका आंसर तुम लोग कमेंट बॉक्स में करना, मैंने इसको छुपाया है, ठीक है। पेपर इतना इजी आया था कि कहीं कहीं 100 मतलब एकदम मान लो सौ बीस नंबर का पेपर एक अट्ठारह अट्ठारह नंबर तक कट ऑफ चला गया। जीएस के 25 क्वेश्चन में से 23-23 नंबर तक एक तरीके से कट ऑफ, या यूं कहो कि लड़कों लड़कियों ने लाया। ये सब ध्यान रखना। क्रिकेट में कौन सा फील्डिंग स्थिति सीमा रेखा के सबसे नजदीक होता है? अभी आपने वर्ल्ड कप देखा, बहुत गौर फरमाया उस पे, लेकिन ऐसे भी क्वेश्चन, ये आपके प्रीवियस ईयर पेपर का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड मैन। थर्ड मैन एकदम बाउंड्री पे खड़ा होता है। जो क्रिकेट देखते होंगे बच्चे उनको बहुत अच्छे से एहसास हो गया होगा। पर्ल सिटी एक्सप्रेस किससे चेन्नई को जोड़ती है? पूछता है ऐसे question. Sir Pearl City Express Tuticorin से चेन्नई को जोड़ती है। ट्रेकोमा कई बार का पूछा हुआ को, एक क्वेश्चन है। ट्रेकोमा एक आंख में होने वाली बीमारी है, ठीक है ना। ट्रेकोमा से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, ऐसे भी पूछ देता है। ये कैसी डिजीज है? बैक्टीरियल है, वायरल है, फंगल है, प्रोटोजोअल है। तो सर ये वायरस से होने वाली एक डिजीज है, वायरस। और वायरस से याद आया, आपको बताऊं कि चीन में बीजिंग उजिंग में स्कूल बंद कर दिए गए हैं। इधर दो दिन से वहां एक रहस्यमयी बीमारी फैल रही है, ऐसा मीडिया में रिपोर्ट है। एक बच्चे से दूसरे बच्चे में फैल रही है, सारे हॉस्पिटल फुल हो गए हैं। ये चीन वाले इस समय क्या करने लगते हैं, क्या उनके क्या हो जाता है, कुछ समझ में नहीं आता है। आप न्यूज देखिएगा, मैंने तो सोचा कि द टेन मिनट शो लेकर के आप लोगों को इन्फॉर्म किया जाए, फिर मैंने कहा इसको दोबारा थोड़ा जांच पड़ताल किया जाए, क्या है कैसे है। और चीन में इस समय फैल रहा है, सारे स्कूल बंद कर दिए गए हैं। ये ठीक वही समय है ना 2019-20 का, जब कोविड वापसी कर रहा था, मतलब आ रहा था, फिर उसको भारत में आते आते फरवरी और फिर आ, मार्च हो गया था। अब चीन में बीजिंग में होंगजियान प्रांत में इसमें बच्चों का फेफड़ा प्रभावित हो रहा है।
और डॉक्टरों के पास इलाज नहीं है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इस पे बड़ी चिंता जाहिर की है कि क्या होगा इसका ट्रीटमेंट। लाख लोग से ज्यादा चीन में, बीजिंग में इससे प्रभावित दिख रहे हैं, उनके बच्चे प्रभावित दिख रहे हैं, सारे स्कूल बंद चल रहे हैं। ये आज की न्यूज है, समझ रहे हो। अब क्या कहा जाए। विश्व बैंक के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अजय बांगा जी हैं, चौदहवें हैं। भारत का संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण किस देश के साथ किया जाता है? सर सूर्य किरण किया जा रहा है, ए ऑप्शन नेपाल के साथ। तमाशा एक प्रसिद्ध लोक रूप है, आर्ट एंड कल्चर का तो क्वेश्चन आना ही आना है। तमाशा एक प्रसिद्ध लोक रूप है महाराष्ट्र का। अब प्रैक्टिस सेट वन समाप्त। चलिए पिछले साल के आधार पे प्रैक्टिस सेट टू स्टार्ट करते हैं। रेडी हैं सभी लोग? सभी लोग रेडी हैं? चलिए आइए, सभी लोग तैयार होते हैं। नाथुला दर्रा कहां है? नाथुला सर नाथुला पड़ता है सिक्किम में, ठीक है ना। लेकिन अभी कौन सा टनल चर्चा में है? सिकलियांग टनल, जो कि आपके उत्तरकाशी उत्तराखंड में चल रहा है, जहां 40 मजदूर फंसे हुए हैं। गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? सर गोवा के मुख्यमंत्री वर्तमान में तो प्रमोद सावंत जी हैं, लेकिन मनोहर पारिकर जी के नाम पे यंग साइंटिस्ट अवार्ड वहां गोवा सरकार देने वाली है और इन्हीं के नाम पे मोपा नाम का बंद वहां पे हवाई अड्डा भी उद्घाटन हुआ है। ड्रीम इलेवन का सीईओ कौन है? हमने खूब वर्ल्ड कप के दौरान देखा, ये प्रयोजक में भी था, खिलाड़ी नहीं, रेड कलर की टी शर्ट पहन के यहाँ पे ड्रीम इलेवन लिखा रहता था। तो ड्रीम इलेवन का सीईओ कौन है? हर्ष जैन है, ये याद रखिएगा। खूंटी सोने की खान किस राज्य में स्थित है? छोटे छोटे क्वेश्चन है, पांच छह सेट किया जाएगा। खूंटी सोने की खान डी ऑप्शन कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। वह नियम जो यह घोषणा करता है कि एक विस्फोट से ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है, वो कौन सा है? इजी है सर, बिग बैंग थियरी। अब ऐसे क्वेश्चंस पे हम लोग समय नहीं दे सकते हैं। यंग बंगाल एसोसिएशन की स्थापना किसने की? यंग बंगाल सी आर दास ने, दादा भाई नौरोजी ने, हेनरी लुइस ने या वी डी सावरकर ने? तो यंग बंगाल एसोसिएशन की स्थापना D C option Henry Louis Vivian ने की। भारत में से इंटरनेट सेवा शुरू की गई। कब से भारत में इंटरनेट सेवा है? कल जीडी की वैकेंसी आने वाली है, 24 तारीख है, सभी फॉर्म भर देना। और साथ ही साथ जो लोग ग्रेजुएट हो, कल ही परसों में फॉर्म आने वाला है आईबीएसीआईओ का, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब का, वो लोग उसको भर सकते हैं। और जो 10वीं 12वीं पास है, 10वीं, वो जीडी का भर सकते हैं। तो ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। किस राज्य ने इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में टॉप किया है? हैप्पीनेस रिपोर्ट में मिजोरम ने। ओल्ड क्वेश्चन है, इग्नोर कर दो। पूना पैक्ट 1932 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? पूना पैक्ट में एक ही बात गलत है इस स्टेटमेंट, सरकारी नौकरियों में दलित वर्गों का पर्याप्त प्रतिनिधित्व, ऐसा कुछ नहीं था। किस देश में सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार है? सोच समझ के बताइएगा, सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार किस देश में स्थित है?
तो सर सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार रूस में है, प्राकृतिक। नेक्स्ट, भारत सरकार की अन्वेषण लाइसेंस नीति एनईएलएफ किससे संबंधित है? न्यू एक्सप्लोरेशन लाइसेंस पॉलिसी किस चीज के ऊपर अभी अभी आई है? एनईएलएफ किस चीज से रिलेटेड नीति आई है? तो एनईएलएफ है ऑयल एंड गैस से रिलेटेड, ठीक है। राष्ट्रीय आय की गणना करने की विधि क्या है बताइएगा? राष्ट्रीय आय की गणना करने की विधि। आज हम लोग यहां पे डेढ़ सौ क्वेश्चन पढ़ेंगे और एक जनरल एफर्ट पुट करेंगे ये जानने का कि कैसे कैसे क्वेश्चंस पेपर में रहते हैं। ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। संवैधानिक उपचार का अधिकार के अंतर्गत आता है। सर ये संवैधानिक उपचार का अधिकार ये तो हमारा फंडामेंटल राइट है ना, इसी में आर्टिकल 32 के अंतर्गत पांच प्रकार के रिट्स माननीय सुप्रीम कोर्ट जारी करती है। तो रिट्स आर्टिकल 32 सुप्रीम कोर्ट आपको पता है। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक संघ के खातों से संबंध, मतलब जो कैग होता है वो अपनी रिपोर्ट किसको देता है? केंद्र सरकार की। तो सर वो अपनी रिपोर्ट देता है राष्ट्रपति को। और अगर यही राज्य सरकार का होता, किसी राज्य का होता तो वो राज्यपाल को देता। क्लियर हुआ? राज्य का होता तो राज्यपाल को। भारत के कैग आमतौर पर किसका ऑडिट नहीं करते? सर कभी भी वो लोकल गवर्नमेंट का नहीं करेगा, इतना फुर्सत थोड़ी बैठा है भाई कि लोकल गवर्नमेंट का बैठ के ऑडिट करे। वंदे मातरम किसने लिखा है? सर देखिए ये तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी लिखे हैं। अब कई लोग को लग रहा होगा इतना इजी क्वेश्चन, तो जीडी का कटाव भी इतना हाई जाता है क्योंकि पेपर ही इजी आता है, बहुत टफ पेपर नहीं आता है जीडी का, आप अच्छे से जानते होंगे। एफटीपी का विस्तार है, एफटीपी सर एफटीपी है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से पहला संगीत से संबंधित था। सर बच्चा बच्चा जानता है संगीत से संबंधित सामवेद, और सामवेद ऋग्वेद पर आधारित है, यह भी बात याद रखना, ठीक है ना। सामवेद ऋग्वेद पर आधारित है। अगला क्वेश्चन, धातुएं आमतौर पर क्या क्या होती हैं? अब चूंकि इसको इंग्लिश में भी होना चाहिए था क्योंकि बहुत सारे ऐसे टर्म होते हैं जो नहीं आते हैं, तो ए ऑप्शन एक और दो, तन्यता और लचीला। अम्लों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कौन सा सही है वो ये कहना चाह रहा है। वे लाल लिटमस का रंग बदलकर नीला कर देते हैं अम्ल, या फिर वो नीले लिटमस के रंग को लाल रंग में बदल देते हैं, या उनका पीएच मान सात से कम होता है। सर देखिए निश्चित तौर पे उनका पीएच मान सात से कम होता है और वो नीले लिटमस को लाल लिटमस में बदलते हैं। लाल को नीला में तो क्षार बदलता है, ठीक है ना, लाल को नीला में कौन बदलता है मेरे भाई? तो वो तो क्षार बदलता है सर, ये थोड़ी बदल पाता है, ठीक है ना। तो ये जो दोनों पॉइंट है याद रखें। और मैं आपको ये भी बता दूं, ये आप एग्जाम में कंफ्यूज होते हैं, मुझे भरोसा है मेरे अक्सर स्टूडेंट नीला लाल लाल नीला में कंफ्यूज, कुछ ट्रिक बना लो, कुछ मन में ऐसा सोच लो इसको लेकर के कि एग्जाम में ना भूलो।
जो सात से ज्यादा वो क्षार, जो सात से कम वो एसिड, और जो सात पे वो आपके न्यूट्रल। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल का पहला गवर्नर जनरल, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स हुआ करते थे। ग्रेफाइट में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? ठीक है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ग्रेफाइट में वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार होते हैं। हालांकि केमिस्ट्री के क्वेश्चन आपके पेपर में ज्यादा नहीं रहते हैं, साइंस में फिजिक्स और बायो का भरमार रहता है। प्रकाश वर्ष एक इकाई है, प्रकाश वर्ष सर दूरी मापने की एक इकाई है। एसआई मात्रक में लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? ठीक है ना, तो लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है, ठीक है ना, डायोप्टर। आयकर किसके द्वारा लगाया जाता है? सर आयकर निश्चित तौर पे केंद्र सरकार द्वारा। 50 क्वेश्चन, हम लोग आज 100-150 क्वेश्चन करेंगे, तो ये 25-25 क्वेश्चन के 50 में दो सेट समाप्त हुए। अब पिछले साल के आधार पे चलो सेट थ्री लगा करके देखते हैं कि कैसे क्वेश्चन रहते हैं। मैं आज इसलिए ये सेट लगवा रहा हूं इंट्रोडक्शन क्लास में कि तुम्हें एक जैसे ना वार्म अप, क्रिकेट खेलने से पहले कोई भारी काम थोड़ा एक्सरसाइज हो जाता है, ये वो एक्सरसाइज क्लास है कि आपके आंख के सामने से गुजरे तो कि कौन कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, चलिए आइए। फाह्यान कहां का निवासी था? भूटान, अमेरिका, चीन या बर्मा? सर फाह्यान एक चाइनीज यात्री था जो भारत आया था। राज्यसभा का उपसभापति कौन होता है? बताइएगा, राज्यसभा का उपसभापति कौन होता है? सर अरे ये तो पुराना क्वेश्चन है यार, है अभी के लिए तो जगदीप धनखड़ जी, ठीक है ना, उपसभा, राज्यसभा का उपसभापति कौन है? अच्छा ये हटाओ, सभापति, उप हटाओ, सभापति कौन है? जगदीप धनखड़ जी, ठीक है ना, धनखड़ जी, क्योंकि उपसभापति कोई अभी है ही नहीं है तो क्या बोले उसमें, ठीक है ना, जगदीप धनखड़ जी राज्यसभा का सभापति। अगला पॉइंट, सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह नगर, आपको पता होगा सिंधु घाटी सभ्यता में एकमात्र बंदरगाह नगर लोथल हुआ करता था, जो गुजरात में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। इसे हम लोग मिनी हड़प्पा और मिनी राजस्थान भी कहते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट, कुतुब मीनार कहाँ है? सर कुतुब मीनार जिसे बनवाना शुरू किया था इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक ने और पूरा किया इल्तुतमिश ने। आगे चल के इसमें सिकंदर लोदी और फिरोज शाह तुगलक ने भी मरम्मत और थोड़ा सा निर्माण कार्य करवाया था। और ये है सर मेहरौली, मेहरौली पड़ता है सर दिल्ली में। निम्नलिखित में से किसे गरीब नवाज कहा जाता है? गरीब नवाज बताइएगा, गरीब नवाज कहा जाता है लल्ला, बी ऑप्शन मोइनुद्दीन चिश्ती को, ठीक है ना। निम्नलिखित में से किसे गरीब नवाज कहा जाता है? तो मोइनुद्दीन चिश्ती जी को कहा जाता है। दीन ए इलाही धर्म किसने चलाया था? बताइए, सोच समझ के बताइएगा। दीन ए इलाही रटा हुआ है सर, दीन ए इलाही को आपको कुछ पेपर में, कुछ सेक्शन में आपको तौहीद ए इलाही भी लिखकर मिल जाएगा, ठीक है ना, तौहीद ए इलाही।
और ये जो तौहीद है इलाही और दीन इलाही है, ये आपके अकबर ने ही शुरू किया था। इसने इलाही गज, इलाही के नाम पे इलाही संवत, ये सब भी शुरू किया था। नाजीवाद, सर नाजीवाद का संस्थापक विश्व में हिटलर को माना जाता है और इसकी जो आत्मकथा है माई केम्फ या मेरा संघर्ष, वो बहुत ज्यादा फेमस है, उसको याद रखना, माई केम्फ या मेरा संघर्ष, ठीक है, उसे याद रखिएगा। इस संकेत का क्या मतलब है? आप गाड़ी स्कूटी चला के जा रहे हैं, बाइक चला के, कार चला के, ऑटो बस कार में जा रहे हैं, बताइएगा। सर इसका मतलब है कि आगे एक पुल है, इसके बीच में से तुम्हें गुजरना है, ठीक है ना। आगे कोई एक पुल बना हुआ है और यहाँ से तुम्हें अपनी गाड़ी लेके जाना है, इधर भी पानी भरा है, इधर भी पानी भरा है, बस इतना सा मतलब है कि आगे एक पुल है, ठीक है, आगे एक पुल है। अगला, निम्नलिखित में से कौन किसी राज्य की राजधानी नहीं है? सर लखनऊ तो राजधानी है, देहरादून, सर कानपुर। अरे एक राज्य उत्तर प्रदेश की लखनऊ ही ना राजधानी है, कानपुर थोड़ी है। और जिन स्टूडेंट को ये लग रहा हो कि सर पेपर इजी है, लल्ला हम क्या करें, पेपर इजी आया था जीडी का, कट ऑफ गया था आसमान छूने वाला, ऐसे ही पेपर इजी करके बीच में दो चार टफ क्वेश्चन पुट कर दे करके जीडी वाले एमटीएस वाले कट ऑफ हाई पहुंचा देते हैं। वो कोई यूपीएससी का एग्जाम नहीं है, आईएएस का एग्जाम नहीं है, जीडी का एग्जाम दसवीं पास का एग्जाम है। अब अलग की बात है तुम्हारी तैयारी अच्छी है, तुम रटे पड़े हो, वो एक अलग बात हो सकती है। देखो टू बी वेरी फ्रैंक, निम्नलिखित में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होता? सर सुअर से कभी ऊन प्राप्त नहीं होता है। अगला, एड्स नहीं फैलता है। अब एड्स सर आपके by taking and touching the patient, हाँ अब यहां पे होना चाहिए था असुरक्षित सेक्स, सेक्स करने से एड्स नहीं फैलता, असुरक्षित सेक्स करने से, तो असुरक्षित वर्ड इसमें दिया नहीं। संक्रमित सुई का प्रयोग करने से, हाँ संक्रमित सुई का प्रयोग करने से तो फैल जाता है, और संक्रमित मरीज का खून चढ़ाने से फैल जाता है, मरीज को छूने या बातचीत करने से एड्स नहीं फैलता है। डिमांड ड्राफ्ट को क्रॉस क्यों किया जाता है, बताइएगा। डिमांड ड्राफ्ट को क्रॉस क्यों किया जाता है? सर ताकि डिमांड ड्राफ्ट भुगतान बैंक खाते के द्वारा ही किया जा सके, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, पुष्कर मेला कहां लगता है? पुष्कर एक बहुत ही पवित्र स्थल है हिंदू धर्मावलंबियों के लिए, बगल में अजमेर मुस्लिम धर्मावलंबियों के लिए, और पुष्कर अजमेर के समीप पड़ता है और ब्रह्मा जी के एकमात्र मंदिर यहीं पे है, ठीक है। आजाद हिंद फौज की स्थापना कहां पे हुई थी, बताइएगा। अब इस क्वेश्चन का मैं आंसर बताऊं तो बेईमानी, आप बताइए आजाद हिंद फौज, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। अगला, जंप बाल शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आज हम लोग करीब 100-150 क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है ना, तो बताइएगा इसका जंप बाल शब्द किससे संबंधित है? सी ऑप्शन बास्केटबॉल से। कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन था, बताओ। कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन था? तो सर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ हुआ करते थे। सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है?
सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो सर सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन है। जो हिस्ट्री में एक एंशिएंट में क्वेश्चन आता है, सिल्क मार्ग पे कब्जा किसका था? चीन के ही यूची और तोखीरी दो कबीले भारत की तरफ आए थे, उसमें से एक रुक गया, उसी का कुषाण वंश, उसी का राजा कनिष्क और उसी का कब्जा था सिल्क रूट पे या फिर रेशम मार्ग पे। मानचित्र में पर्वत और पहाड़ को दर्शाया जाता है। मुझे याद है मैंने कुछ दिन पहले तुम लोग से कहा था कि यार वो खरीद लो, क्या कहा जाता है? मैप। अगर मैप खरीदे होगे, बगल में चिपका होगा तो देख के बताओ कि मानचित्र और पहाड़ को किस रंग से दर्शाया जाता है? सर उनको लाल रंग से दर्शाया जाता है, पर्वत और पहाड़ को। हर चीज का एक फिक्स प्रोटोकॉल है कि नदी को इसी कलर से दिखाएंगे, पठार को इसी कलर से, रेलवे को ऐसे ऐसे। ये है। अगला, सहरिया जनजाति पाई जाती है। सहरिया जनजाति, सर सहरिया जनजाति ए ऑप्शन राजस्थान में पाई जाती है। अच्छा, आप लोगों में से कितने लोगों को पता है कि आज आ, मैं न्यूज देख रहा था, आप लोग भी कंफर्म करिएगा, अभी अभी मुझे पता चला कि देश की प्रथम महिला सुप्रीम कोर्ट में जो मुस्लिम जज बनी और महिला जज बनी फातिमा बीबी जी का निधन हो गया है। पता है आप लोगों में, शायद कुछ लोगों को पता हो, कुछ लोग को ना पता हो, लेकिन ये जान लो, कल करंट अफेयर में कवर किया जाएगा, ठीक है ना। बी ऑप्शन कलाकार, ठीक है ना, बी ऑप्शन कलाकार। निम्न में से किस स्थान पर चिनाब व्हाइट वाटर राफ्टिंग महोत्सव की शुरुआत की गई? व्हाइट वाटर राफ्टिंग महोत्सव की शुरुआत की गई है सर, इसकी शुरुआत की गई है जम्मू कश्मीर, ठीक है ना, जम्मू कश्मीर। किस देश को नोबेल पुरस्कार समारोह से प्रतिबंधित कर दिया गया? ईरान को किया गया था, ठीक है, ईरान को। निम्न में से किस राज्य में फ्रांस और भारत के बीच गरुड़ नामक द्विपक्षीय अभ्यास किया जा रहा है? बताइएगा। गरुड़ नामक, सर गरुड़ नामक द्विपक्षीय अभ्यास राजस्थान में। कई बार ऐसा होगा कि आपका पढ़ने में मन नहीं लगेगा, लेकिन फिर भी आपको अपने आप को रोकना होगा कि नहीं यार पढ़ना तो है, क्योंकि अगर नहीं पढ़ोगे तो करोगे क्या। चौरासी हजार वैकेंसी कल आने वाली है। किसी बैच किसी चीज के लिए एक बार भी नहीं बोलने जाता हूं कि ये बैच ले लो ये कर लो, मैं तो सिर्फ इतना कर रहा हूं लल्ला पढ़ लो, अभी बैच आएगा, बुक आएगा, देखा जाएगा। टीचर हूं, उस तरीके से आपको बताता हूं कि भैया पढ़ो, जम के पढ़ो। अड्डा पूरा फ्री कंटेंट दे रहा है शाम के चार से लेकर रात दस बजे तक। करिए। पिछले साल के आधार पे प्रैक्टिस सेट चार शुरू करें। सब लोग रेडी हो ना? एक बार लाइक तो कर दो यार, जितने लोग यहां मौजूद हो कम से कम सब लोग लाइक तो कर दीजिए। अगला, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है बताइए सर। बच्चा बच्चा जानता है दूध से। अब देखो क्वेश्चन का लेवल कितना आसान है। ये वजह है, ये वजह है इन एग्जाम का कट ऑफ हाई जाना। महाराष्ट्र जिले का लातूर पिछले दशक चर्चा में क्यों आया था? ड्यू टू अर्थक्वेक, भूकंप के कारण, भूकंप के कारण, ठीक है। अगला, गोधरा कांड किसके लिए प्रसिद्ध है? प्रसिद्ध नहीं, इसको गलत शब्द का यहाँ प्रयोग है, किसके लिए जाना जाता है, ठीक है ना। गोधरा कांड किसके लिए जाना जाता है? तो रेलगाड़ी में लोगों को जलाए जाने के कारण। अंतिम मुगल बादशाह कौन था? सर बहादुर शाह जफर द्वितीय हुआ करता था अंतिम मुगल बादशाह। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर द्वितीय। अगला पॉइंट, सती प्रथा का सर्वाधिक विरोध किसने किया था? अगर सर आप ऑप्शन देखें तो राजा राममोहन राय मौजूद हैं और इन्होंने सती प्रथा का सर्वाधिक विरोध किया था। उर्वशी नामक साहित्यिक कृति के रचनाकार के नाम को चुने, कौन है उर्वशी के रचनाकार? सर वो हैं आपके रामधारी सिंह दिनकर। एवियन इन्फ्लुएंजा, मैं आज फिर कह रहा हूं, चाइना में आज तुम लोग न्यूज देखना, अभी मैंने बताया था एक नया वायरस टाइप का या क्या फैल रहा है कुछ नहीं पता, एक बच्चे से दूसरे बच्चे में फैल रहा है। बीजिंग होकलियांग एक उसका कोई प्रांत है, पूरे हॉस्पिटल फुल हो गए हैं, हाहाकार मच गया है क्योंकि यह संक्रामक बीमारी है और बड़ा टेंशन हो जा रहा है। W H O World Health Organization भी इस पे टेंशन में आ गया है कि ये क्या नया फैलने को। अभी किसी तरह धीरे धीरे करके कोविड समाप्त हुआ, एक समय बर्ड फ्लू आया था, अब फिर चीन में ये शुरू हो गया है। सारे हॉस्पिटल हॉस्पिटल वहां के बच्चों से भर गए हैं, सब एकदम परेशान चल रहे हैं। अब भगवान से मनाओ कि इस बार न फैले, सब बच्चे सही हो जाएं, अच्छा हो जाए, लेकिन अब क्या कहा जाए। निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव निर्मित वस्तु है? मानव निर्मित, मानव निर्मित वस्तु है रेयॉन, ठीक है, ये लैब में बनाया गया वस्तु है। कौन सा हड़प्पी नगर तीन भागों में विभक्त है? सर ये तो यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आ गया है, ठीक है ना, और सर उसका नाम है धौलावीरा। ये सर तीन भागों में विभक्त है। यही वो जगह है सर जहां से खेल का मैदान स्टेडियम प्राप्त हुआ। यही वो जगह है सर जहां नेवला की मूर्ति, मंगूज नहीं नेवला, सांप नेवला, नेवले की मूर्ति भी यहीं से मिली थी, ठीक है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एल्युमिनियम का अयस्क नहीं है? तो एल्युमिनियम का अयस्क इसमें से एजेराइट नहीं है, क्रायोलाइट, फेल्डास्पर और बॉक्साइट, ये सब एल्युमिनियम के अयस्क हैं। जैसे सोडियम का ले लोगे तो ची, ची, चिली सॉल्ट पीटर, कैल्शियम, NaCl, ये सब उसके हैं। वोल्ट किसका मात्रक है? वोल्ट सर, वोल्ट मात्रक है आपके पोटेंशियल डिफरेंस का, दिए गए ऑप्शंस के हिसाब से। पर्दे पर प्रदर्शित पिक्सल की संख्या जानी जाती है पर्दा की। जितना अच्छा पिक्सल होगा, जैसे कैमरा कितना पिक्सल का है तुम्हारा, इसका मतलब है उतना ही अच्छे क्वालिटी का तुम्हें फोटो खींच के आ रहा है, यही बात होती है ना। तो जितना अच्छा तुम्हारा पिक्सल होगा उतना ही अवलोकन आकार के रूप में उतना क्लियर तुम्हें दिखेगा, ऑब्जर्वेशन साइज उतना ही अच्छी आएगी, ठीक है ना। अगला पॉइंट, औसत रूप में यूरेनियम बानवे के एक विखंडन में कितने न्यूट्रॉन का उत्सर्जन होता है बताइएगा। तो एक में कितने का होता है? तीन का होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद, ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूं, किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? सर बी ऑप्शन, सामवेद का संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। डिस्क पर भंडारण हेतु किसी डाटा फ़ाइल का आकार छोटा करने के लिए उसके संसाधन को क्या कहते हैं, बताइएगा। तो उसके संसाधन को हम लोग कहते हैं संपीड़न, कंप्रेशन। आकार छोटा करना है, कंप्रेस कर दो, दबा दो, कंप्रेशन हो गया। एम्पलीफाई मतलब फैलाना होता है, ठीक है ना। अगला, उपनिषद का फारसी में अनुवाद किसके शासनकाल में हुआ था, बताइएगा। उपनिषद का फारसी में अनुवाद किसके शासनकाल में हुआ था? अभी ये सेशन थोड़ा लंबा चलेगा, बहुत सारे इसमें क्वेश्चंस हैं जिसको कि हम लोग को आज करना है, ठीक है ना, जिसको कि आज हम लोग को सारे करने हैं, तो बताइएगा। सो सर, सर सभी लोग जानते हैं कि उपनिषद का फारसी में अनुवाद ए ऑप्शन शाहजहां ने, ठीक है ना, शाहजहां ने। अगला, हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी है? मिताक्षरा, तो सर मिताक्षरा लिखा हुआ है सी ऑप्शन विगानेश्वर ने, विगानेश्वर ने। आंग्ल मराठा युद्ध फोर्थ किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुआ था? एक लोग पूछ रहे हैं सर आपके जो दांत में या मुंह में दिक्कत थी वो सही हुई? लला एक बार इसका जो कटवट लगाना था वो लग गया है, इसीलिए मैं शनिवार को पिछले लेक्चर नहीं लिया था। इस बार भी मैंने डॉक्टर को यही बोला है, चूंकि आरसीटी का जो प्रोसेस होता है, जो लोग जानते होंगे रूट कैनल, उसमें ड्रिल करके दांत के अंदर और फिर साफ वाफ करना, चोट कट सही करना, तो वो अब मैंने उसको डेट रखवाया हुआ है सैटरडे, कि मतलब वो एक दो दिन बोलने के लिए नहीं मिलता है। बहुत ये इंजेक्शन यार, इतनी बड़े बड़े इंजेक्शन दांत के अंदर लगा दिए जाते हैं, तो वो समझ लो जबड़े के अंदर वो कितना तकलीफ देता होगा जब इसके अंदर। तो इसलिए मैंने डॉक्टर को बोला है भाई ये तुम करो शुक्रवार की शाम या शनिवार को, ताकि मेरी क्लास ना डिस्टर्ब हो। शनिवार को करंट अफेयर ले लूं, उसके बाद करना हो तो कर लेना। तो वो है, इसीलिए आजकल थोड़ा कम एनर्जी के साथ रहता हूं। नहीं आपको पता है कि मैं इस तरीके से नहीं रहता हूं, पेन रहता है वो, ठीक है ना। शुक्र ग्रह का अन्वेषण करने के लिए सबसे पहले रोबोट अंतरिक्ष यान का नाम क्या था, बताइएगा। शुक्र ग्रह का अन्वेषण करने के लिए <laughs> शुक्र ग्रह का अन्वेषण करने के लिए मैगलेन। और मैं बताऊं, अभी जो मैं दांत वात की चर्चा कर रहा हूं, पता है ये दांत पे चोट भी कब लगी थी? नाइन टेंथ में बॉल से, जैसे क्रिकेट व्रिकेट खेलते हुए मुंह पे आके बॉल लग गई, अब वो अब जाके इन्फेक्शन में बदला है। तो अगर आपके दांतों पे कभी चोट वोट लगी हो और आपको दर्द वगैरह हो रहा हो तो भाई उसको टाइम रहते डॉक्टर को दिखा लो, नहीं वो इन्फेक्शन में बदल जाता है, ठीक है ना। सॉलसेट एंड एलिफेंट द्वीप, सर सॉलसेट और एलिफेंट द्वीप कोंकण तट पर स्थित है। इसी सॉलसेट द्वीप पर मुंबई स्थित है, जिसे सात टापुओं का शहर भी कहा जाता है, जिसे सपनों का शहर भी कहा जाता है, जो सिटी that never sleep के रूप में भी जानी जाती है। हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य में प्रमाण कहां से मिले हैं, बताइएगा। तो हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य से प्रमाण कहां से मिले हैं? सी ऑप्शन कोटक जी से। संविधान का अनुच्छेद जो मौलिक अधिकारों के निलंबन का प्रावधान करता है, बताओ। टेन मिनट शो हो जाए क्या एक?
बताइएगा। एक टेन मिनट शो कर लें क्या सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल पे जो गोवा में हुआ था, क्योंकि उसका डिटेल और उससे एक क्वेश्चन तो तय है। तो 100 क्वेश्चन चार सेट कर लेते हैं जीडी के, उसके बाद उस पर आते हैं, ठीक है ना। चार सेट करने के बाद आ जाते हैं द टेन मिनट शो के ऊपर। इवेंट लगा होगा आप लोग के सामने सात बजकर चालीस मिनट पे, ठीक है ना। बिल्कुल एक द टेन मिनट शो सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल पे। मानव विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है sir? Human development human development report, Asian development bank. अगला, लाल पांडा बांध कहां पाया जाता है बताइएगा। लाल पांडा बांध, तो लल्ला जो लाल पांडा बांध है वो सी ऑप्शन सिक्किम में, ठीक है ना, सी ऑप्शन सिक्किम में। यहां पे मैंने आपको प्रैक्टिस सेट चार कराए, उसके बाद की बात हम लोग देखेंगे। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये चार कराने के बाद मैं आप लोगों के लिए सिर्फ इतना कहूंगा कि वाई वन एट टू मेरा कूपन कोड है, सारे जीडी के बच्चे याद रखना। मैं इसके द टेन मिनट इसके बारे में आपसे बात करूंगा। देखिएगा सात बजकर चालीस मिनट पे आपके लिए द टेन मिनट शो लगा हुआ है और मैं आपके लिए वो थंबनेल वगैरह भेज रहा हूं कि हम लोग उस चीज को कर लें, ठीक है ना। तो चलो सब लोग, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल के ऊपर है वो और बहुत ही शानदार है, तो सब लोग जुड़िए द टेन मिनट शो में। जितने लोग हो सभी लोग आ जाना, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन साबित होगा ये आपका द टेन मिनट शो। तो मैं स्टार्ट करूं ना, यहां से एंड कर रहा हूं। देखो एक नीचे सेशन लगा हुआ है ना, एक सेशन लगा हुआ है, सब लोग आ जाना द टेन मिनट शो पे तुरंत। थंबनेल लगा है, मैं स्टार्ट करने के लिए यहां से एंड कर रहा हूं। सर प्लीज एंड कर दीजिएगा।